हार का हार, सारांश। माथिल्डे लोइसेल अपने पति के साथ एक छोटे से फ्लैट में रहती थी। वो शिक्षा मंत्रालय में क्लर्क के रूप में काम करता था। वे एक आलीशान जीवन नहीं जी पाए थे। हालाँकि, वे गरीब नहीं थे, मात्र साधारण थे। हालाँकि, माथिल्डे की इच्छा अमीर बनने की थी। वो बड़ा घर न होने से परेशान, निराश और दुखी महसूस करती थी। इसके अलावा, उसकी इच्छा थी कि अच्छे कपड़े, ढेर सारे गहने हों जो उसे दुखी करते थे। एक दिन उनका पति उसे एक शानदार पार्टी का निमंत्रण लाता है। ये गेंद के लिए एक निमंत्रण था। उसने सोचा कि उसकी पत्नी निमंत्रण पत्र देखकर बहुत उत्साहित होगी। हालाँकि, उसकी पत्नी खुश होने के बजाय निमंत्रण पत्र फेंककर रोने लगी। उसने ऐसे महान अवसर पर पहनने के लिए सुंदर पोशाक न होने की शिकायत की। वो सबका ध्यान आकर्षित करना चाहती थी। साथ ही वो पार्टी में सफल होना चाहती थी। उसके सज्जन पति ने उसे सुंदर पोशाक खरीदने के लिए 400 फ्रैंक दिए। उसने राइफल खरीदने के लिए पैसे बचाए थे। पार्टी का हफ़्ता करीब आ गया। उसकी पत्नी फिर से चिंतित लग रही थी। वो परेशान थी क्योंकि उसे लगता था कि उसके पास पहनने के लिए कोई गहने नहीं है। उसका पति उसे अपने दोस्त जीन फॉरेस्टियर से ही मांगने का सुझाव देता है। माथिल्डे उसके घर गई और एक जगमगाता हार उधार लिया। मथिल्डे अपने पति के साथ पार्टी में खूब मस्ती की। वो सबका ध्यान अपनी ओर खींचने में सफल रही। फिर, वे सुबह के विषम घंटों में घर के लिए रवाना हुए। घर पहुँचने पर माथिल्डे अपनी गर्दन के चारों ओर हार न पाकर हैरान रह गई। उन्हें लगा कि हो सकता है कि वो उस टैक्सी में गिर गया हो जिसे उन्होंने घर पहुँचने के लिए लिया था। इसके अलावा, उसने उन सड़कों पर खोज की जिनसे वे आए थे। इसके अलावा, उसने पुलिस से संपर्क किया, विज्ञापन दिया लेकिन सब व्यर्थ। उसके पति ने उसे अपने दोस्त को एक पत्र लिखने के लिए कहा। उसने लिखा कि उसके पास अखबार टूट गया है और वो उसे ठीक करवा रही है। इस बीच, वे एक समान हार की खोज में सफल रहे। हालाँकि, इसकी कीमत छत्तीस हज़ार फ्रैंक थी। उसके पिता से उसके पति को अठारह हज़ार फ्रैंक विरासत में मिले थे। हालाँकि, उन्हें बाकी पैसे उधार लेने पड़े। वे विरासत में मिले और उधार के पैसों से हार खरीदने में कामयाब रहे। लेकिन उन्हें उधार ली गई राशि को चुकाने में दस साल लग गए। इन वर्षों में उनका जीवन पूरी तरह से बदल गया है। वे एक छोटे अपार्टमेंट में चले गए, खुद साफ़ सफ़ाई की और खाना बनाया। इसके अलावा, उसके पति ने राशि चुकाने के लिए कई काम किए। साथ ही, वो एक गरीब घर की एक मज़बूत महिला की तरह लगती थी। वो बहुत बूढ़ी लग रही थी। एक दिन उसने सड़क पर मिस जीन फॉरेस्टियर को देखा। उसने उसे हार के बारे में सच बताने का फैसला किया। बाद वाला पूर्व की खुरदरी उपस्थिति से अवाक रह गया था। इसके अलावा, हार का सच जानने पर जीन फॉरेस्टियर ने बताया कि वो नकली था। उसी का मूल्य 500 फ्रैंक से अधिक नहीं था। कहानी का सार। कहानी हमें बताती है कि ऐशो आराम की लालसा नहीं करनी चाहिए। व्यक्ति के पास जो है उससे संतुष्ट और संतुष्ट रहना चाहिए। इच्छाएँ दुख का कारण बनती हैं। इसके अलावा, हमें कभी भी सत्य नहीं छिपाना चाहिए।